नमस्कार, मैं हूं अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं टीवी ट्वेंटी न्यूज। देश और प्रदेश की खबरें देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। अब शुरुआत करते हैं खबरों का सिलसिला।
तो एक बड़ी खबर है azamgarh से, जहां रैदोपुर स्थित होटल ग्रैंड एसआर के बाहर शॉर्ट सर्किट से बिजली के ट्रांसफार्मर में आग लगी। वहीं स्पार्किंग व तेज धमाके से लोग सहम गए। होटल में अफरा तफरी मची रही। आपको बता दें तो azamgarh जिले के रैदोपुर स्थित होटल ग्रैंड एसआर होटल के बाहर लगे बिजली के ट्रांसफार्मर में मंगलवार को दिन में करीब ढाई बजे अचानक शॉर्ट सर्किट से आग लगी। आग लगने से कुछ देर के लिए अफरा तफरी मच गई। स्पार्किंग व अचानक रुक रुक कर तेज विस्फोट आवाज सुनकर लोग सहम उठे। वहीं होटल में मौजूद रहे सभी लोग बालकनी की तरफ भागे, लेकिन बालकनी में नीचे से चिंगारी ऊपर तक आ रही थी, जिससे सभी लोगों को पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ा। होटल के मालिक ने तुरंत इसकी सूचना फायर ब्रिगेड को दी। मौके पर पहुंचे फायर ब्रिगेड के अधिकारियों ने तुरंत किसी तरह से आग आग पर काबू पाया। इसके बाद बिजली विभाग के अधिकारियों को कॉल किया। इसके बाद विद्युत विभाग विद्युत विभाग आपूर्ति रोकी गई, जिसके बाद विद्युत आपूर्ति रोकी गई, जिसके बाद जाकर स्पार्किंग व तेज धमाके की आवाज़ बंद हुई। इसके बाद लोगों ने राहत की सांस ली।
और आज ग्रैंड एसआर के बगल में आग लगी थी, तो किस तरह से काबू पाया गया और क्या दिक्कतें थी, किस तरह से?
हाँ, मौके पर प्रभारी अग्निशमन अधिकारी azamgarh आए हम। अब मौके पर देखा कि ये ग्रांड एसआर के बगल में जो ट्रांसफार्मर जल रहा था, लेकिन इनके अंदर जो भी इक्विपमेंट लगे हुए हैं फायर फाइटिंग की, वो एक्टिवेट था। ये लोग तुरंत अपने स्टाफ को लेकर इसको जो है एक्टिवेट करके जो है काबू पा लिया था। थोड़ा मोड़ा बचा था तो हम आए हैं तो इन लोगों से पूरा बुझवा दिए हैं।
कोई सर, प्रतिष्ठानों में इस तरह की सुविधाएं होने से किस तरह से आप लोगों को मदद मिल रही है?
काफ़ी सुविधाएं अगर रहती है तो काफ़ी हम लोगों को हेल्प रहता है, क्योंकि प्राथमिक रूप से जो है ये लोग फर्स्ट एड फायर फाइटिंग कर लेते हैं। हमको आने में ट्रैफिक जाम रहता है सिटी की, वहाँ समय लग जाता है, तब तक ये लोग कवर तो किए रहते हैं आग को, ताकि हम लोगों को जो है काफ़ी जो है राहत मिल जाती है।
इस घटना में किसी के हताहत होने की कोई जानकारी?
नहीं, हताहत होने की तो जानकारी नहीं है। ये बगल में एक जो है ठेला था, ठेला का वो प्लास्टिक लगाया था, थोड़ा मोड़ा उसका ठेला जला है, उसको ही मतलब आहत नहीं है।
सब कुछ ठीक है मौके पर।
सारी चीज़ें ठीक है। बस ये है, हम जो है azamgarh जो है सिटी की जो प्रॉब्लम है, थोड़ा सा ट्रैफिक जाम रहती है। मैं अपील करना चाहता हूँ कि आग की घटनाएं अब बढ़ रही है इस समय, तो आप पब्लिक से कि थोड़ा आप लोग फायर सर्विस को ज़रूर जगह दें, ताकि ये त्वरित घटनास्थल पर पहुंचकर अपनी कार्रवाई कर सके।